शुरू कर चुके थे पिछली क्लास में। और एक सिंपल सी सरल सी बात याद रख लो अपने एग्जाम के हिसाब से क्या क्या पढ़ना है कि हम एक बात तो जानते हैं कि बीसीसीआई जो है ये मध्य प्रदेश की सर्वोच्च या अपने देश की सबसे बड़ी खेल संस्था है। कौन सी? बीसीसीआई। ठीक है, ये भी जानते हैं कि हमने बीसीसीआई की स्थापना किस वर्ष की थी, तो आंसर कर देंगे 1928 में। देखो 1928 भी भारत के लिए खेलों के लिए तो महत्वपूर्ण रहेगा रहेगा, ये बात तो हम जानते हैं। कैसे जानते हैं? एक 1927 याद रखो, ठीक है, फिर 1928 याद रखो ओलंपिक में, और फिर 1928 क्रिकेट के लिए। माने ये हुआ कि कहीं ना कहीं खेलों के लिए जो यदि हम देखें आज़ादी से पहले का जो महत्वपूर्ण वर्ष रहेगा, वहाँ से 1928 के आसपास से कई प्रश्न आपके एग्जाम में बन सकते हैं। हम 1928 से अकेला स्पोर्ट्स कवर नहीं कर सकते, हम 1928 से जीएस के कई सारे क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। अच्छी बात यह है, जैसे यदि आप इतिहास की भी बात करना चाहो तो यहाँ से जोड़ सकते हैं, क्योंकि वर्ष तो वही है, ठीक है, वर्ष वही है, कई यहाँ पे कार्य हो सकते हैं, कई अलग-अलग योजनाएं हो सकती हैं। तो जब हम देखो फायदा यही रहता है, जब हम अपना सिलेबस कंप्लीट कर चुके होते हैं उसके बाद चीज़ें पढ़ रहे होते हैं ना, तो आप अपने आप लिंक करते चलते हो। अच्छा, 1927 में जब हमने ओलंपिक समिति बनाई थी भारत के लिए, तो हमने एक काम और किया था 1927 में, ब्रिटेन में हो रहा था वो भारत में भी नहीं हुआ था। ब्रिटेन में कौन सा काम हुआ था कि साइमन कमीशन का गठन किया गया था, और जैसे ही हमने 28 में ओलंपिक में भारत को भेजा, उनने हमारी तरफ भेज दिया। 1928 में साइमन कमीशन आ गया था। तो कहीं ना कहीं आप चाहो तो इस तरीके से भी चीज़ों को एक सरल तरीके से याद कर सकते हो। ये बहुत सरल तरीका होता है मेरे हिसाब से। क्या हमको एक दो वर्ष याद है, उनके साथ एक दो चीज़ें और जोड़ लो, तो उसके साथ में सारी चीज़ें आपकी तैयार होती चलती हैं। ठीक है, अब हमने यहाँ से क्रिकेट याद रख लिया। 1928 में ओलंपिक आपको पहले से याद ही था, वो मैंने नहीं करवाया। 1927 में आपने समिति भी याद कर ली बहुत पहले ही। ठीक है, अब देखो हमने यहाँ से बात किया, अब पूछेगा बताओ अध्यक्ष कौन है, हम जानते हैं, ठीक है, कल बात कर चुके। जब <clears throat> जब हेडक्वार्टर की बात आएगी तो बता देना कहाँ पे है। लेकिन यदि इसी के साथ जोड़ लेते हैं कि भाई आपके आईसीसी का हेडक्वार्टर पूछेगा तो आंसर क्या कर देंगे, दुबई, दुबई तो कर देंगे। और यदि मान लो एक और प्रश्न पूछ ले कि आईसीसी का आरंभ में या शुरुआत में हेडक्वार्टर कहाँ था, तो भी हम बता देंगे कहाँ था, इंग्लैंड, लॉर्ड। ठीक है, अब सीईओ आपके अजय शाह है, ये बात हम लोग कल यानी कि पिछली क्लास में यहाँ तक कर चुके थे। अब शुरू करते हैं यहाँ से क्या आज हमें पढ़ना है। यदि बात यह करें कि हम जो अपना भारत के खिलाड़ी जो पहला टेस्ट मैच खेलेंगे, क्योंकि आपको पता है सबसे प्राचीन यदि क्रिकेट का कोई फॉर्मेट है सबसे पुराना, तो वो टेस्ट फॉर्मेट है, और यही आपके क्रिकेट का सबसे मजबूत भाग भी कहा जाता है। यदि किसी खिलाड़ी को परखना है, उसके टैलेंट को जानना है, तो आप उसको टेस्ट खिलवाओ। आपने ऐसे कई सारे टेस्ट में नाम सुने होंगे खिलाड़ियों के, चेतेश्वर पुजारा साहब वनडे में कभी नहीं आते, क्यों नहीं आते? आ गए तो साहब खड़े ही रहेंगे। और बन, और टेस्ट में क्या चाहिए, ऐसा ही चाहिए विकेट रोकने वाला खिलाड़ी, आउट ना हो चाहे भाई कोई रन ना बनाओ, कोई समस्या नहीं है हमको, क्योंकि वो पांच दिन तक टिके रहना है, बस ये बात है। तो अब क्या याद रखना है, क्योंकि अब हम यहाँ पे 1932 में क्या कर रहे हैं भाई, इंग्लैंड जाकर के कौन सा खेल खेलेंगे, अब देखो टेस्ट तो खेल ही रहे हैं क्रिकेट का, लेकिन 1932 में फिर आप दो चार बातें याद रख सकते हो, कई सारी बातें। अब आप यही करना कि जब पढ़ना तो एक साथ दिमाग में कई सारी बातें लेकर के चलना, तो धीरे धीरे कई सारी क्लियर आपकी चीजें हो जाएंगी। अब बात यह आती है कि हम इंग्लैंड के साथ क्या खेलेंगे, यहाँ पे टेस्ट का आयोजन किया गया था। लेकिन अच्छी बात क्या है, जब प्रश्न पूछेगा बताओ भारतीय टेस्ट क्रिकेट टीम में हमने यहां से किस खिलाड़ी को कप्तान बना करके भेजा था, या ऐसा पूछ लेगा पहला टेस्ट टीम के कप्तान का नाम बताओ, तो आप जानते हैं क्या नाम है इनका, सी के नायडू। बहुत शानदार व्यक्तित्व वाले खिलाड़ी हैं साहब, जो पहली बार आपके क्या बनेंगे, टेस्ट टीम के कप्तान बनाए जाएंगे। नाम क्या है, सी के नायडू। और ये दोनों आप जानते ही हो, बताने की आवश्यकता नहीं है, हाँ ठीक है, चलेगा। अब यहां से देखते हैं अगला प्रश्न। देखो ये देखो तीनों क्वेश्चन आपके एग्जाम के हिसाब से बढ़िया बनेंगे। पहले टेस्ट का कप्तान पूछ लेगा, आंसर कर देंगे कौन, सी के नायडू। लेकिन अब वनडे भी तो खेलेंगे, तो पहला एक दिवसीय अंतरराष्ट्रीय मैच जब हमने खेला था 1974 में, 1974 में, तो और कहां खेलेंगे, तो आप पहले के लिए तो टेंशन ही नहीं लेना, हर जगह हमको आंसर क्या करना है, इंग्लैंड करना है। तो अब हमने क्या देखा, चाहे पहला आपका टेस्ट हो चाहे पहला वनडे हो, दोनों कहां खेल रहे हैं, इंग्लैंड में खेल रहे हैं। अब समय याद रखेंगे कि 1974 में जो भारत की वनडे टीम जाएगी इंग्लैंड में खेलने के लिए, तो वहां पर हमने अपनी टीम का कप्तान किसको बनाया था, तो नाम याद रखेंगे अजीत वाडेकर। अब अजीत वाडेकर साहब जो हैं, ये दिख रहे हैं आपको कितना शानदार हैंडसम से, ठीक है। ये व्यक्ति जो है आपके वनडे के पहले कप्तान बनाए जाएंगे, और टेस्ट के पहले कप्तान तो आप जानते ही हैं सी के नायडू और अजीत वाडेकर साहब, ये दोनों अलग अलग खिलाड़ी बन गए। लेकिन बात यह आएगा, एक नाम खूब चर्चा में और रहता है, खूब फेमस है, नाम है लाला अमरनाथ। क्या नाम है इनका, लाला अमरनाथ। क्या विशेषता है इनके बारे में, भारत की ओर से पहले टेस्ट, भारत की ओर से टेस्ट में पहला शतक यदि कोई खिलाड़ी लगाएंगे तो वो लगाने वाले थे लाला अमरनाथ। अब बात याद रख लो कब लगाया था, तो 1933 में बनाए थे 100 रन, मतलब 100 बनाया था। कहां पे, अपने मुंबई में, अपने भारत में एक स्टेडियम है जिम खाना स्टेडियम, किसके खिलाफ लगा रहे हैं, वो भी अच्छी बात क्या है, इंग्लैंड के खिलाफ लगा रहे हैं। इस बात में बड़ी प्रसन्नता होती है क्या कि साहब जिन्होंने दुनिया को खेलना सिखाया उनको साहब अपन दौड़ा दौड़ा करके थका रहे हैं, क्यों, जाओ उठा के लाओ। आपसे कभी ऐसा प्रश्न पूछ ले <clears throat> कि जब क्रिकेट खेल खेला जा रहा हो तब मैदान में अधिकतम खिलाड़ियों की संख्या या अधिकतम लोगों की संख्या बता दोगे, बताओ और सोच लो। अधिकतम लोगों की संख्या, खिलाड़ी नहीं हटा, अधिकतम जो व्यक्ति रहेंगे मैदान में कितने हो सकते हैं, 24।
दोनों दोनों टीमों की हो
हाँ ग्यारह और चार पंद्रह होते हैं अधिकतम, इससे ज़्यादा सोलहवा नहीं होगा जब मैच खेला जा रहा होगा तब। ग्यारह एक टीम के खिलाड़ी हो गए, चाहे वो फील्डिंग कर रहे हैं, फील्डिंग ही कर रहे होंगे तब ग्यारह होंगे, दो बैट्समैन आ गए, दो एम्पायर आ गए, ठीक है, चलेगा। ये अच्छा आंसर है, बस ये हाँ?
हो सकते हैं एक रनर आ गया तो
हाँ वो वो विषम परिस्थिति, एक सामान्य स्थिति की बात करते हैं। जब भी कभी प्रश्न पूछा जाएगा वो आपसे एक सामान्य आदमी, कभी व्यक्ति के बारे में बात करेंगे तो एक सामान्य व्यक्ति के बारे में बात करेंगे, आम आदमी के बारे में बात करेंगे। जब भी किसी खेल की बात की जाएगी तब सामान्य स्थिति की बात की जाएगी, वहाँ पे स्टार नहीं लगाएँगे अपन। स्टार लग गया माने कुछ ना कुछ उसमें क्या होगी, शर्त जरूर होगी, ठीक है, तब स्टार लगेगा, चलेगा। यानी कि सीधी सी बात है, जब स्टार लगेगा तो आपको शर्त रखनी पड़ेगी, इतने घंटे पढ़ोगे तभी साहब कंधों पे वजन आएगा, नहीं तो नहीं आ पाएगा, ठीक है, चलेगा। तो देखो क्या कह रहे हैं कि साहब आपके इनका नाम हमने याद रखा, सबसे पहले आप सी के नायडू को याद रख लो टेस्ट को लेकर के, फिर हमने एक, एक नाम और याद रखा अजीत वाडेकर साहब का, फिर हमने एक नाम याद रखा लाला अमरनाथ जी का, और ये क्या कर रहे हैं आपके टेस्ट मैच में पहला शतक लगाने वाले खिलाड़ी बने, ठीक है। कभी पूछ ले किसके खिलाफ लगा रहे हैं तो आंसर कर देना इंग्लैंड के खिलाफ लगा रहे हैं। ये बात बड़ी महत्वपूर्ण है। कितने रन बनाएँगे तो 118 रन बनाए लाला अमरनाथ जी ने। लेकिन ये तीनों तो सवाल ठीक है, हम याद कर लेंगे, रट लेंगे, अच्छी बात है, कोई कठिन नहीं है। कैसे याद कर लेंगे? पहले टेस्ट में हमने जो कप्तान बना करके भेजा सी के नायडू, इंग्लैंड के खिलाफ खेल ही रहे हैं, वो उसमें कोई टेंशन नहीं है। फिर पूछेगा वनडे में अजीत वाडेकर साहब हैं, यहाँ पर भी ये कौन कप्तान बना करके भेजे गए थे। लेकिन पूछ ले टेस्ट में पहली बार शतक किसने लगाया था, तो आंसर कर देना लाला अमरनाथ जी लगाएँगे। कहाँ पे? भारत में। हाँ भारत में ही लगाएँगे, लेकिन टीम है इंग्लैंड के खिलाफ, ठीक है। अब ऐसे याद रख लेंगे। अब देखो ये अभी करंट की बात कर लें, करंट मतलब अभी राहुल द्रविड़ जी की बात कर लेते हैं। वर्ष 2018 में इनके साथ यानी कि पदोन्नति प्रमोशन कर दिया गया। क्या क्रिकेट का हॉल ऑफ फेम में इनको शामिल किया गया। जो बड़े बड़े श्रेष्ठ खिलाड़ी होते हैं, क्योंकि टेस्ट में हो चाहे वनडे में हो, इस खिलाड़ी का भी कोई तोड़ नहीं था उस समय। आपको पता है ऐसे कुछ ही खिलाड़ी हैं जो कप्तान रहने के साथ साथ आपकी कीपिंग कीपिंग भी करते हैं। तो ये जो खिलाड़ी हैं जैसे आपके राहुल द्रविड़ हो गए भारत की टीम में, ठीक है, और आपके महेंद्र सिंह धोनी हो गए जो आपके कप्तान के साथ साथ कीपिंग करेंगे। ऐसे एक आध खिलाड़ी का नाम और बताना जरा। नहीं, अपने अपने इंडियन टीम में ऋषभ पंत कप्तान नहीं, नहीं जो कप्तान के साथ साथ आप
राहुल कप्तानी की है।
कप्तानी की है इंडियन टीम में, ऐसे मुंबई इंडियंस आईपीएल में नहीं, आईपीएल वगैरह में नहीं, नहीं तो ऐसा एक बार मैच हुआ था, ऐसा एक बार मैच हुआ था किसके साथ, अभी शायद पिछले साल पिछले वर्ष हुआ था,
बाबा करीम।
तो उसमें क्या था, पाँच टीम के कप्तान अपने साथ भारतीय टीम में खेल रहे थे। मुंबई इंडियंस के आपके रोहित शर्मा हो गए, महेंद्र सिंह धोनी थे, सुरेश रैना, ऐसे करके आईपीएल वगैरह के पाँच टीम थी। तो अपन ने अब ध्यान नहीं आ रहा किसके साथ खेला गया था मतलब आ, कौन थी सामने टीम, तब बेचारी वो पराजित कर दी थी भारतीय टीम ने। तब वो बेचारा रो के कहती है कि ये पाँच पाँच टीम के कप्तान एक को तो पराजित कर ही देंगे। मतलब भारतीय टीम में क्या था, ये छोटे आईपीएल के सभी कप्तान ज़्यादातर अपने साथ में ही थे उस समय खेल रहे थे। तो उस समय एक ऐसा कमेंट आया था, सोशल मीडिया पर चल रहा था कि हम तो पराजित होना ही था, आप लोग पाँच पाँच कप्तान खेल रहे हैं और ज़्यादातर तीन चार उसमें कीपर ही थे, क्योंकि आपके कई सारे खिलाड़ी ऐसे हैं जैसे मुंबई क्या नाम उसका, के राहुल भी कीपिंग करता है, एक और खिलाड़ी आपका क्या नाम, दिनेश कार्तिक भी है, वो भी कप्तानी करता था शायद किसी टीम में, ठीक है। तो ऐसा ही बहुत अच्छा संयोग बन गया था। हाँ, लेकिन फिलहाल दो खिलाड़ी ऐसे फेमस हुए हैं, दो खिलाड़ी ऐसे फेमस हुए हैं जो कप्तानी के साथ साथ आपके कीपिंग में भूमिका निभाएँगे। लेकिन एक बात याद रखना, ये आप भी जानते हो, बताने की आवश्यकता नहीं है कि कप्तान के साथ साथ कीपिंग में सबसे ज्यादा वर्ल्ड रिकॉर्ड यदि किसी खिलाड़ी ने बनाए हैं वो महेंद्र सिंह धोनी ने बनाए। उतना साहब कोई प्रोफेशनल कीपर भी नहीं कर पाया, हालाँकि वो प्रोफेशनल ही है, टेम्परेरी नहीं है, ठीक है। तो अब देखो यहाँ से बात याद रखेंगे कि आपके राहुल द्रविड़ को लेकर के कभी इस टाइप का प्रश्न पूछ लेगा तो हम आंसर क्या कर देंगे, पूछेगा हाल ही में किस भारतीय क्रिकेटर को आ, हाल ही में किस भारतीय क्रिकेटर को हॉल ऑफ फेम या हॉल ऑफ फेम में सम्मानित किया गया या पुरस्कृत किया गया है, तो आंसर कर देना राहुल द्रविड़ को। और वर्ष यदि पूछता है तो 2018 में, ठीक है। अब देखो अच्छी बात क्या है कि रोहित शर्मा के बारे में ये तो अपन आगे पढ़ लेंगे, क्योंकि एकमात्र ऐसे खिलाड़ी बने हैं, क्योंकि अभी आगे चल के जब पहले पहले वनडे की पहले शतक की बात करेंगे, अभी वनडे में शतक की बात नहीं की हमने, सिर्फ अभी टेस्ट की बात की है। लेकिन क्या बीच में ये आ गया है पॉइंट, तो अब बात कर ही लेते हैं, नहीं तो बाद में पढ़ते हैं इस बात को कि रोहित शर्मा आपके ऐसे एकमात्र खिलाड़ी हैं जो दोहरे शतक तीन बार लगा चुके हैं। अभी तक भारतीय खिलाड़ियों में या अन्य खिलाड़ियों ने भी ऐसा कोई रिकॉर्ड नहीं बनाया है कि ऐसे कई खिलाड़ी मिल जाएँगे जिन्होंने 200 बनाए हैं, ठीक है, एक बनाया है, दो बनाए हैं, ऐसे खिलाड़ी हमको मिल जाएँगे, लेकिन ऐसे खिलाड़ी नहीं मिलेंगे जिन्होंने एक और दो और तीन तीन बार क्या लगाया है, दोहरा शतक लगाया है। ऐसा करने वाले रोहित शर्मा हैं। हालाँकि सचिन तेंदुलकर ने बहुत समय पहले जब ये शुरुआती कर रहे थे करियर का, तभी काफी तारीफ किया करते थे रोहित शर्मा की, क्योंकि जो अनुभवी व्यक्ति है, देखो होता क्या है, जैसे मान लें कि हम सेम प्रोफेशन में काम करते हैं तो उनको उस व्यक्ति के गट्स पता चल जाता है ये व्यक्ति बहुत आगे जाएगा। तो शुरुआती में सचिन तेंदुलकर ने इसके बारे में खूब तारीफ की थी रोहित शर्मा की कि व्यक्ति इसकी खेलने की टेक्निक बहुत शानदार है, बहुत बढ़िया खेलता है, आगे बहुत अच्छा काम करेगा। लेकिन क्या है, बीच में देखा होगा आपने शुरुआत के बाद कुछ समय तक इनको मौका नहीं मिला था, लेकिन फिर बाद में जैसे ये दोबारा से रिकंटिन्यू करते हैं तो बहुत शानदार कमबैक किया और अब आप देखो शानदार ओपनर बन गए हैं, ठीक है। तो देखो हमने क्या देखा, एक तो रोहित शर्मा आपके ऐसे खिलाड़ी बने जिनने क्या क्या किया है, क्या कारनामे किए हैं, तीन बार दोहरे शतक लगाए हैं, ये बात हम जानते हैं। अब टेस्ट में पूछ ले कभी, ये तो वनडे की बात होगी, टेस्ट में पूछ ले कि भाई दोहरे शतक लगाने में रिकॉर्ड किसका है, तो नाम याद रखेंगे डॉन ब्रैडमैन।
भैया जलवा नाम ही इतना खतरनाक है, डॉन भी है और ब्रैडमैन भी है, ठीक है। अब हमने क्या याद रखा कि टेस्ट मैच की बात करें, यदि सर्वाधिक दोहरे शतक लगाने का यदि रिकॉर्ड किसी खिलाड़ी के नाम है तो वो है डॉन ब्रैडमैन। और अच्छी बात क्या है, कितने लगा चुके हैं? बारह बार ये दोहरे शतक लगा चुके हैं। अब समझना, टेस्ट की बात करेंगे तो ब्रैडमैन को याद रखना है, वनडे की बात करेंगे तो रोहित शर्मा को याद रखना है। मतलब ये हुआ कि अभी तक किसी खिलाड़ी ने तीन बार 200 नहीं बनाए, और टेस्ट में बात करें तो इनके नाम आ गया, लेकिन टेस्ट में एक नाम का, एक खिलाड़ी का नाम और आएगा, कुमार जय सूर्या, सॉरी अरे लारा, क्या नाम, सनत जय सूर्या, <laughs> सनत जय सूर्या ये 400 बनाएगा। हाँ तो टेस्ट में, हाँ ब्रायन लारा, अभी तो लारा ही नाम आ रहा था, ब्रायन लारा। अब हम टेस्ट में एक खिलाड़ी का नाम और याद रखेंगे, ब्रायन लारा। अब ये क्या करेगा, इसने भी एक बहुत शानदार रिकॉर्ड बनाया। कितने बनाएगा अधिकतम? 400 रन बनाएँगे। लेकिन सच, आपको ध्यान होगा वीरेंद्र सहवाग ने भी कुछ इसी प्रकार का रिकॉर्ड बनाया है टेस्ट में, लगभग 300 प्लस बनाए हैं, 300 के आसपास बनाए हैं। तो कहीं ना कहीं इन लोगों का एक अपने आप में अलग कंपटीशन रहता था उस समय। हालाँकि अब तो ये है कि टेस्ट में इस समय फिलहाल रिकॉर्ड जो ज़्यादा नहीं है, लेकिन ये सभी पुराने रिकॉर्ड की चर्चा कर रहे हैं कि सबसे ज़्यादा यदि आपके टेस्ट में दोहरे शतक लगाने का रिकॉर्ड किसी के नाम है तो ब्रैडमैन के नाम है। और सबसे ज़्यादा व्यक्तिगत स्कोर एक ही पारी का, एक ही मैच का यदि व्यक्तिगत किसी के स्कोर की बात की जाएगी तो ब्रायन लारा का नाम आएगा, और भारत में यदि किसी की बात की जाएगी तो वीरेंद्र सहवाग का नाम आता है। ये सभी पॉइंट हम लोग आगे बात करने वाले हैं। टेस्ट मैच में तिहरा शतक भी लगाया है, कौन कौन से खिलाड़ियों ने लगाया है? वनडे में नहीं, टेस्ट मैच में भी तिहरा शतक लगाया है, कौन कौन से खिलाड़ी ने लगाया है? एक तो आपके ये हो जाएँगे कौन, डॉन ब्रैडमैन, क्रिस गेल और वीरेंद्र सहवाग। और अब देखो क्या बात है कि वीरेंद्र सहवाग का मतलब ये हुआ कि साहब अपने समय का ये भी बड़ा शानदार बल्लेबाज रहे वीरेंद्र सहवाग। ये सत्य बात है कि साहब आपने भी इनका खूब खेल देखा होगा, हर व्यक्ति ने देखा जो क्रिकेट से लगाव है उसका, तो देखा होगा कि साहब यदि चल गया दस बारह बारह पंद्रह बीस रन बना गया तो साहब फिर वीरेंद्र सहवाग की बॉल को ऐसा कहा जाता है, कहा जाता है कि किसी भी फील्डर के द्वारा हाथ भी नहीं डालेगा, जा रही है कि जाने दो, इतना फास्ट या टाइमिंग का शॉट रहता है जिसकी कोई सीमा नहीं। तो अब हम देखेंगे कि ऐसे हम खिलाड़ियों के नाम याद यहाँ पे रख लेते हैं जिन्होंने टेस्ट में कुछ अलग-अलग रिकॉर्ड बनाए हैं या वनडे में कुछ अलग-अलग रिकॉर्ड बनाए हैं। सबसे पहली बात कर लेते हैं, यदि टेस्ट की बात करेंगे तो भारत में एक नाम या आएगा जिनका नाम है लाला अमरनाथ। इनसे शुरुआत होगी 118 रन से, ठीक है। अब अगली बात कर लें टेस्ट में, फिर आप याद करो भारत के लिए ट्रिपल सेंचुरी लगाने का रिकॉर्ड जो है वीरेंद्र सहवाग का रहेगा, और व्यक्तिगत वो शतक जो इन, इनके द्वारा ही लगाया गया था, अभी 300 की बात कर रहे थे।
और यदि सबसे पहली बार पूछ ले कि किस खिलाड़ी ने टेस्ट में सर्वाधिक सेंचुरी या शतक लगाए हैं, या पूछ लेगा दोहरे शतक लगाए हैं, तो दोहरे की बात करें, सबसे ज्यादा दोहरे शतक लगाए हैं तो आंसर कर देंगे ब्रैडमैन साहब। किसका आंसर कर देना? डॉन ब्रैडमैन। यदि पूछ ले कौन कौन से या कितने खिलाड़ियों ने आपके टेस्ट मैच में तिहरे शतक लगाने का रिकॉर्ड बनाया है, तो हम आंसर कर देंगे ब्रैडमैन, क्रिस गेल और वीरेंद्र सहवाग और ब्रायन लारा। व्यक्तिगत इनका स्कोर आप याद रखना, ये तो कई बार एग्जाम में पूछा भी गया है, 400 रन इन्होंने व्यक्तिगत बनाए एक ही पारी में। तो अब ये तो बात बहुत सरल है, लेकिन बस सरल इतनी है तब तक जब तक ये आंकड़े हमको याद बने रहेंगे, और जैसे ही हम इनको भूल जाएंगे या इनको नहीं पढ़ेंगे तो फिर से ये कठिन लगने लगेंगे। ठीक है, तो अब करना क्या है कि धीरे धीरे समय के साथ इनको पढ़ना शुरू करते हैं। नाम बहुत शानदार है, व्यक्ति से आप परिचित भी हैं, कपिल देव, हरियाणा हैरिकेन के नाम से पहचाने जाते हैं। ठीक है, अच्छी बात क्या है जरा समझते हैं इनके बारे में कि भारत की ओर से पहला एक दिवसीय वनडे में हंड्रेड कौन लगाएगा, वनडे में शतक कौन लगाएगा, आंसर कर देना आपके कपिल देव लगाएंगे। और कपिल देव ने जब पहली बार हंड्रेड लगाए थे या सौ रन बनाए थे, तब इनका व्यक्तिगत कुल स्कोर कितना था, 175 रन बनाए थे। जैसे अभी टेस्ट में बात कर रहे थे 118 बनाए थे लाला हरदयाल ने, वैसे ही हम याद रखेंगे क्रिकेट में अधिकतम जो वनडे का पहला हंड्रेड बनेगा वो 175 रन बनाए थे किसके द्वारा, कपिल देव के द्वारा। अच्छा, इनको और याद भी कर सकते हैं आप कि हमको पहली बार, हाँ हमको पहली बार यदि विश्व कप किसी ने दिलवाया है तो कपिल देव ने दिलवाया, वही कप्तान थे। अच्छा, अच्छी बात यह है कि खूब अच्छी बैट्स बैटिंग भी करते हैं और शानदार बॉलिंग भी करते थे। ठीक है, यही बात रही कि या तो ऐसा कह सकते हैं, इसलिए ज्यादातर क्रेडिट जो है आपके विश्व कप का हम किस खिलाड़ी को देते हैं, कपिल देव को देते हैं। वैसे आप जानते हैं, क्या जानते हैं कि जब भी कोई ऐसा खेल होगा जो टीम स्तर पर खेला जाएगा तब किसी एक खिलाड़ी का नाम हम नहीं कह सकते या नहीं बता सकते। क्यों? क्योंकि एक खिलाड़ी के दम से वह खेल नहीं जीता जाएगा। कब? जब वो टीम वाला खेल है तब, भले ही पांच हो, दो हो, कितने भी खिलाड़ी हो, लेकिन अब कहीं ना कहीं जो हम बात करते हैं पहले विश्व कप की, पहले वर्ल्ड कप की बात करते हैं, तो अब उसमें ज्यादातर यदि हीरो बन के कोई नाम आता है तो आपके किसका आता है? क्योंकि कहीं ना कहीं इनकी बड़ी अहम भूमिका रही थी दोनों दोनों तरीके में, चाहे बैट्समैन मान लो चाहे आपकी बॉलिंग मान लो। लेकिन अब देखें कि एक ऐसा खिलाड़ी जिसने हर प्रकार के वर्ल्ड कप जिताने का रिकॉर्ड बनाया है भारत के लिए, ऐसा कप्तान, कप्तानी कह लेते हैं, ऐसा कप्तान जिसने हर तरह का, हर सेगमेंट का, हर फॉर्मेट का आपको वर्ल्ड कप दिलवाया है, कौन है? महेंद्र सिंह धोनी। ठीक है, आपने देखा होगा कि साहब एक बार से कप्तानी मिली तो फिर उनके कार्यकाल में ही कप्तानी के दौरान चाहे वर्ल्ड कप हो, चाहे एशियन कप हो, चाहे टी ट्वेंटी हो, कोई सा भी हो, चाहे टेस्ट में रैंकिंग हो, ठीक है, सारे फॉर्मेट में वो आपको क्या दिलवाते हैं, टॉप पर लेकर के जाते हैं। ये बात अपने आप में बहुत बड़ी चुनौती है कि हम माने एक ही खिलाड़ी के नेतृत्व में सारे काम सारे काम कर रहे हैं या सारी ट्रॉफियां जीत रहे हैं। ठीक है, वास्तविकता में कभी-कभी तो ऐसा लगता है कि जैसे नहीं कहते ये तो इसी के लिए बना था, तो महेंद्र सिंह धोनी हुए, सचिन हुए, रोहित शर्मा, ऐसे कुछ खिलाड़ी हैं या अलग अलग क्षेत्र के खिलाड़ी हैं या अलग अलग फ़ील्ड में जो काम कर रहे हैं, चाहे भले ही वो अपने हो सकता है साइंटिफिक क्षेत्र में हो, चाहे हो सकता है मेडिसिन में हो या नेता नगरी में जैसे बात कर लो कि आपके नरेंद्र सिंह मोदी हो, ऐसा लगता है ये इसी के लिए बना था, यही कर पाएगा, ऐसा काम और कोई नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो कहीं ना कहीं यही तो टैलेंट रहता है। नहीं, अब आप देखेंगे एक शब्द आता है जैसे नेता शब्द है, अब हर व्यक्ति नेता नगरी नहीं कर सकता या नेतागिरी नहीं कर सकता, क्योंकि इसके लिए भी आपके अंदर कुछ विशेष गुण चाहिए, विशेष क्वालिटी चाहिए, और ये तब कर पाएगा जब आप में भीड़ को, भीड़ का नेतृत्व करने की क्षमता बेहतर हो। अब आप भीड़ का नेतृत्व कर नहीं पा रहे, यानी कि जो बोलेंगे सो सही बोलेंगे, तो कहीं ना कहीं फिर वो कहीं ना कहीं कमी आएगी ना। तो वही यही तो लक्षण होता है, यही तो आपकी क्वालिटी है कि आप अपनी टीम का भले ही ग्यारह खिलाड़ी हैं, भले ही पांच खिलाड़ी हैं, या भले ही आपके सामने पचास हजार लोग हैं, आप में नेतृत्व करने की क्षमता क्या है। धोनी का नेतृत्व करने की क्षमता आपने देखी होगी, यहां से हट वहां पहुंच और कैच वहीं आएगा, फिर देखा होगा कई बार। तो ये सारी चीजें कहीं ना कहीं जो माइंड का जो अटेंशन है ना, यही तो चीज बताता है कि आप में क्या क्षमता है नेतृत्व करने की। नहीं तो कप्तान तो और भी हैं, कप्तान तो और भी थे, और भी बीच में बने थे, रहे, फिर फेरबदल हुआ, लेकिन क्या कारण रहा कि साहब बेहतर फील्डिंग, सारे काम, फील्ड का सेटलमेंट, विराट कोहली कप्तान बन गए थे कुछ समय तक। विराट कोहली बेचारे धीरे धीरे बने कि क्यों धोनी जी बताओ कहाँ लगवा दें। अब धोनी बताएगा कि साहब विराट कोहली खुद गया, तू बाउंड्री पे जा, चल यहाँ कुछ नहीं कर पाएगा। बेचारे खुद को बाउंड्री पहुंचा दिए, कप्तान खुद है और किसी दूसरे के इंटरेक्शन फॉलो कर रहा है, जहां धोनी कहेगा वहां लगेंगे साहब। क्यों? क्योंकि भाई उसका जो नेतृत्व करने की क्षमता है वो क्वालिटी हर किसी में नहीं, ये जेनेटिक होती है। ये आप कहो कि मुझ में आ जाए, आप में आ जाए, जो आप में क्वालिटी है हो सकता है आप किसी में मास्टर हो, ठीक है, वो क्वालिटी मुझ में नहीं आ सकती, ये व्यक्ति में डिपेंड करता है। तो यही सारी चीजें हम समझेंगे कि भाई उसी नेतृत्व की क्षमता की वजह से खिलाड़ियों को अपनी एक नई और अनूठी पहचान मिलेगी, जिनमें से सबसे पहले शानदार नाम आएगा कपिल देव का। अब कपिल देव, क्योंकि हम लोग क्रिकेट तो काफी अरसे से खेल रहे थे, लेकिन और अच्छा भी कर रहे थे, ऐसी बात नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं वहां तक नहीं पहुंच पा रहे थे जो उस क्रिकेट की सर्वोच्चता को बताती है या प्रदर्शित करती है। क्योंकि भाई सर्वोच्चता तो उसी को कहते हैं, जैसे तैयारी तो कई लोग पाँच पाँच साल से भी कर रहे हैं, तैयारी कई लोग तो बहुत समय हो गया तब से कर रहे हैं, जब सब्जेक्टिव रहा करता था, लेकिन साहब अभी तक कहाँ नहीं पहुंच पाए, उसके सर्वोच्च पे नहीं पहुंच पाए, मतलब फाइनल नहीं हो पाया। तो अब भाई फाइनल तो तभी माना जाएगा जब आपको पोस्ट मिल जाएगी, भले ही एक बार में मिल जाए तो कितना अच्छा पड़ता है, और जाके वही दस साल बाद मिले कि हाँ तब तक अब कितनी कर पाएगा, दस साल बाद रिटायर हो जाएगा। क्योंकि कहीं ना कहीं भले ही किसी लड़के की जॉब जो है अठारह साल में लग जाए, भले ही ये पुलिस में कांस्टेबल बन जाए, और कोई व्यक्ति अब बस हाँ यदि ये पीएससी से जाएगा बेशक चालीस साल में लगे, वहां तो फिर थोड़ी स्थिति बदलेगी, क्योंकि वो सेकंड ग्रेड पे जा रहा है, वहां तक ये सोच भी नहीं पाएगा बेचारा। लेकिन ये है कि ये फिर भी बहुत बढ़िया कर रहा है अठारह साल में लग करके, अपेक्षाकृत उस चालीस साल की उम्र की तुलना में, क्योंकि जो चालीस, अठारह से चालीस के बीच की जो घिसाई रही होगी ना इसकी, वो उसी को पता होगी।
ठीक है। अब देखो अपन जैसे बात करें जो स्ट्रगल का पीरियड है वही बता रहे हैं कि उस स्ट्रगल के पीरियड से कैसे ये खिलाड़ी हमको बाहर लेकर के आते हैं। तो कपिल देव का नाम याद रखेंगे, जो वनडे में आपको क्या रिकॉर्ड बना करके देते हैं कि हमने उन्नीस सौ चौरासी में क्या किया, पहला हमने हंड्रेड या पहला शतक बनाया आपके कपिल देव के नेतृत्व में। और यही टेस्ट में पूछ लेगा लाला अमरनाथ, ठीक है। अब देखो इनकी उपाधि तो आप लोग जानते हो, बताने की आवश्यकता नहीं। अगली बात देखो, भारत की ओर से टी ट्वेंटी में, भारत की ओर से टी ट्वेंटी में यदि शतक किसी खिलाड़ी के द्वारा लगाया गया था तो 2010 में लगाएँगे सुरेश रैना। तो अब याद रखा कि हमने पहले टेस्ट याद रख लिया, फिर हमने ओडीआई याद रख लिया और फिर हमने आपका टी ट्वेंटी याद रख लिया, क्योंकि क्रिकेट के तो तीन ही फॉर्मेट होते हैं और तीनों फॉर्मेट के हमने एक एक करके शतक लगाने वाले खिलाड़ियों के पहले खिलाड़ियों के नाम याद रख लिए। आपको पता है यहाँ पे टेस्ट में नाम जानते ही हो, हम ओडीआई में नाम पता चल गया कपिल देव जी का, और टी ट्वेंटी के बारे में बात कर रहे हैं सुरेश रैना वर्ष 2010 में। अब बात आएगी बाई चांस मान लो कि कभी पूछ ले कि कितने रनों की पारी खेली साहब, तो अच्छी बात क्या है कि साहब सुरेश रैना खिलाड़ी तो बहुत बढ़िया था, हालाँकि इसमें कोई दोहराए वाली बात नहीं है। हाल ही में आपने देखा होगा महेंद्र सिंह धोनी के साथ साथ पंद्रह अगस्त को संन्यास ले लिया, पंद्रह अगस्त की बात है शायद कुछ, हाँ, तो इन्होंने हाल ही में क्या किया, सेवानिवृत्ति की घोषणा कर दी, यानी कि संन्यास ले लिया है। अच्छा लिया इसलिए इनको समझ में आ गया था कि साहब अपना अब कुछ हो नहीं सकता, क्योंकि टीम में क्या होता है हर एक व्यक्ति का एक समय होता है और समय के साथ में बदल जाना ये बहुत अच्छी बात है। जब महेंद्र सिंह धोनी जैसे खिलाड़ियों का साहब रिटायरमेंट तय हो चुका, क्योंकि लोग बाग टिप्पणी करने लगते हैं, बात यह है, तो कहीं ना कहीं इसने सोचा हम पे उंगली उठाए, उससे पहले क्या है वो उंगली अपनी तरफ खुद ही मोड़ लो। बेचारे ने खुद का नाम नॉमिनेट कर दिया और महेंद्र सिंह धोनी के साथ संन्यास की घोषणा कर देते हैं। चलिएगा, बहुत अच्छी बात है, लेकिन फिर भी इनका खेल भी बहुत शानदार था, आप भी जानते होंगे, चाहे वो बैटिंग हो फील्डिंग हो, ठीक है, कई कई बार बॉलिंग भी इनसे अपन करवा लेते थे, ठीक। तो ये बात हम याद रखेंगे कि पहले टेस्ट में और पहले वनडे में और पहले टी ट्वेंटी में हंड्रेड लगाने वाले खिलाड़ियों के नाम क्या क्या हैं, तो ये बात हम यहाँ से याद रख लेंगे। अगली बात समझते हैं, यदि बात कर लें अब थोड़ा सा तेज रफ्तार बढ़ाते हैं, स्पीड बढ़ाते हैं। स्पीड क्या बढ़ाएँ कि अभी तो वनडे में बात कर रहे थे, पहला पहला हंड्रेड किसने लगाया था। अब यदि बात करें वनडे में सबसे तेज हंड्रेड या शतक लगाने का रिकॉर्ड किसका था, तो अब नाम याद रखना एबी डिविलियर्स। एबी डिविलियर्स आप जानते हैं। अब पूछना कभी पूछ ले कितनी गेंदों में कितने रन बनाए, तो 31 गेंदों में रन बनाएँगे 100। लेकिन बात क्या है, बात ये कर रहे हैं एबी डिविलियर्स के बारे में। ये हम बड़ी आसानी से याद रख सकते हैं, ये हम आसानी से याद रख सकते हैं क्या कि सबसे तेज 100 लगाने का रिकॉर्ड जो है वो एबी डिविलियर्स का था। और एबी डिविलियर्स आप जानते हैं किस टीम के खिलाड़ी हैं?
तो मैंने कब कहा? मैंने तो ये कहा इनके खिलाफ लगाए थे, मैंने ये नहीं कहा ये यहाँ के हैं, ना मैंने ये कहा कहाँ के हैं, मैंने तो बस वैसे ही ऐसे ही अब लिया, कुछ काम नहीं तो ऐसे ही मैं यहाँ क्या कर रहा हूँ। ये तो आपका प्रेजेंस ऑफ माइंड है कि हमारी नजरें कहाँ हैं, ध्यान कहाँ है। ध्यान घर पे आ रहे यार कुछ खा के नहीं आ पाए, मम्मी आज खीर बना रही है, हमें कोचिंग पहुंचा दी, तो आपका दिमाग किचन में अटका पड़ा। आ जाओ लौट के क्लास में, तब थोड़ा सा अलर्टनेस रहेगी। तो अब क्या याद रखना है, हाँ ये बात बता रहे थे, सबसे तेज हंड्रेड बनाने का रिकॉर्ड जो है वो आपके खिलाड़ी जिनका नाम एबी डिविलियर्स है, ये बात कर रहे थे। अब बात करना है कि आपके देखो हम लोग मध्य प्रदेश की परीक्षा के बारे में तैयारी कर रहे हैं या MPPSC की तैयारी कर रहे हैं, तो एमपी में एक नाम खूब आता है नेशनल हाईवे में जिसका नाम है ए बी, ध्यान करो N H three, N H three पढ़िएगा। एन एच थ्री जानते हैं कि ये बहुत अच्छा हाईवे है। क्यों अच्छा हाईवे? क्योंकि हम लोग जहाँ रहते हैं और कई बार एग्जाम में यहाँ से प्रश्न भी आता है कि आप जैसे मुरैना से चलो ग्वालियर आ गए और ग्वालियर से चलो शिवपुरी पहुंच गए, यहाँ से होकर के ये आपका एन एच थ्री गुजरेगा, गुजरेगा कि नहीं? अच्छी बात क्या है, एक और विशेषता है कि शिवपुरी में जाओगे तो माधव नेशनल पार्क के बीच में से निकलेगा, ठीक है। तो यानी कि ये ऐसा हाईवे है, एक बार यहाँ आ गए तो सीधे जाके आपको कहाँ, आगरा से चलेगा बॉम्बे उतारेगा। ये तो ए बी का मतलब क्या होता है, आगरा से चलोगे बॉम्बे उतारेगा। तो हमने याद रखा कि ए बी नाम की चीजें बहुत फास्ट होती हैं, चाहे वो हाईवे हो चाहे डिविलियर्स हो, चाहे वो हाईवे हो और चाहे ए बी डिविलियर्स हो। तो अब याद रखना कि पहला सबसे तेज शतक वनडे में यदि लगाने का किसी का रिकॉर्ड है तो वो आपके ए बी डिविलियर्स का है, मात्र इकतीस गेंदों में रन बनाए थे। कितने? हंड्रेड याद रखो। वर्ष पूछेगा दो हज़ार पंद्रह याद रखो। लेकिन इनके बाद कभी पूछ ले अपन, अपने उन्होंने क्या किया, ये तो विश्व की बात कर रहे हैं भाई, हम लोगों का क्या योगदान रहा। तो वनडे में यदि भारत की बात करेंगे, वनडे में यदि भारतीय क्रिकेट की बात करेंगे तो एक नाम सामने आएगा जिसका नाम है विराट कोहली, या इकतीस में चल रहे थे, मैंने कहा ये भी ए भी है, फास्ट है, लेकिन बात करेंगे बावन गेंद में आपके विराट कोहली ने सौ रन बनाए थे, और कब बनाए, इनसे पहले बना दिए थे, ये बात लेकिन गौर करने वाली बात है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं विराट कोहली का भी बहुत शानदार खेल रहता है। ये आपके जो हंड्रेड बनाएंगे लगभग बावन तिरपन गेंद में, ये शतक बनाया था इन्होंने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ। जैसे ये बना रहे हैं एबी डिविलियर्स आपके वेस्ट इंडीज के खिलाफ, ये किसके खिलाफ खेल रहे थे उस समय, ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेल रहे थे। ये बात हम यहाँ से याद रखेंगे। तो सबसे तेज शतक पूछेगा तो एबी डिविलियर्स का, उनके बाद भारत में पूछेगा तो सबसे पहले भारत में आपके विराट कोहली के द्वारा यह शतक बनाया जाएगा बावन गेंदों में, और ये समय याद रखिएगा वर्ष दो हज़ार तेरह में। और देखो क्रिकेट के रिकॉर्ड की बात करें, देखो क्रिकेट के इतिहास से जो प्रश्न बनेंगे वो प्रश्न यही बनेगा, पहला टेस्ट कब खेला गया, भारत ने पहला टेस्ट कब खेला, पहले टेस्ट के कप्तान बताओ, पहले वनडे के कप्तान बताओ। ये तो इतिहास से जो शुरुआती दौर था वहां से प्रश्न आएंगे। और फिर तो भाई कौन से खिलाड़ी ने क्या बेहतर किया वही तो पूछेगा। तो हम ज्यादातर बात वही करेंगे कि जिनके या जिन खिलाड़ियों ने कुछ विशेष रिकॉर्ड बनाए हैं उनकी बात करेंगे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि साहब एक न्यूजीलैंड के और खिलाड़ी मिल जाएंगे, ब्रेंडन मैकुलम, बहुत शानदार खेलता है साहब।
पंद्रह सोलह की बात करेंगे तो पंद्रह सोलह में इन्होंने क्या किया, चौवन गेंदों में शतक बनाया था, ठीक है। टेस्ट की बात कर रहे हैं, ये अंतर समझना, अभी वनडे की बात कर रहे थे, टेस्ट की बात कर रहे हैं। टेस्ट में तो सौ रन कई कई बार खिलाड़ी क्या करते हैं, दो सौ गेंद में सौ बना पाते हैं, ठीक है। हाँ, कई लोग वो तो बस इसलिए पहुंचाए थे कि बस ऐसे करके दौड़ जाना और खड़े रहना, और नहीं तो क्या करना, बस खड़े ही रहना, बस शरीर में नहीं पड़े बैट अड़ा देना। अब ऐसी परिस्थिति में ऐसे खेल में एक खिलाड़ी सामने आता है जिसका नाम है ब्रेडन मैकुलम, वो क्या करेगा, चौवन गेंद में आपको सौ रन बना करके देगा। ये है आपके ब्रेडन मैकुलम, जरा इनकी ड्रेसअप देखिएगा, इनके टी शर्ट से आप लोग अंदाज लगा सकते हैं कि कौन सा खेल खेल के आ रहे होंगे। क्यों? व्हाइट जर्सी है, बस यही तो अंदाज लगाना है, ये तो अपने को ये देखना है कि साहब उनकी ड्रेसअप क्या कहती है। यदि ये कलरफुल होती तो ये वनडे में होते, यदि सभी खिलाड़ी व्हाइट में है तो समझ लीजिएगा कि ये सभी क्या है, आराम से खेलेंगे, शांति से खेलेंगे। सफेद रंग जो प्रतीक होता है काय का, शांति शांति से खेलोगे, क्रिकेट खेलो लेकिन, ठीक है। तो अब क्या याद रखना है कि सबसे ज्यादा कम गेंदों में शतक लगाने का यदि टेस्ट में किसी का नाम रिकॉर्ड रहा है तो नाम है ब्रेडन मैकुलम का, ये बात याद रखिएगा। और अच्छी बात क्या है कि 10-10 विकेट ले लेंगे एक ही, एक ही टीम में, एक ही मैच में, एक ही पारी में। अब ऐसे कुछ खिलाड़ी जो रिकॉर्ड बनाएँगे जिनमें सबसे पहले नाम आता है जिम लेकर साहब 1956 में, एक ही खिलाड़ी ने एक ही पारी में। अच्छा जैसे पूछ ले कि आप तो एक बात जानते ही ना कि जैसे खिलाड़ी तो 11 होते हैं, विकेट टोटल कितने होते हैं, 10 होते हैं, मतलब एक ही बॉलर सारे विकेट समेट लेगा, बात वहां की बेचारे क्या फील्डिंग करेंगे, लेकिन करेंगे फील्डिंग क्या करें, क्योंकि ऐसे ऐसे अपने पास बॉलर हैं, एक इंग्लैंड के बॉलर हैं जिनका नाम है जिम लेकर, और उन्होंने क्या किया, वो जिम लेकर नहीं गए, वो सारे विकेट लेकर निकल गए। नाम रखा जिम लेकर, लेकिन जा रहे हैं विकेट लेकर, और कितने विकेट लेकर के जा रहे हैं कि साहब दस दस विकेट अकेले ले गए। और ये घटना कब की है, 1956 की है। अब बताओ ऐसे कारनामे करने के बाद खिलाड़ी का सीना भी छप्पन इंच का नहीं होगा, क्यों नहीं होगा, जरूर होगा। अब याद रखो सबसे पहले 10 एक ही पारी में 10 विकेट लेने का रिकॉर्ड किस बॉलर ने बनाया, जिम लेकर, ठीक है। और ये तो बात होगी इंग्लैंड के खिलाड़ी के, अपने कौन है, अपने नाम याद रखो अनिल कुंबले, और अनिल कुंबले ने रिकॉर्ड बना दिया था 1999 में, एक कम रह गया नहीं तो पूरे 100 ले लेता, हालांकि 10 से ही काम चलाएगा, ठीक है। तो अब याद रखिएगा कि एक पहले ऐसे खिलाड़ी बनेंगे जिसने टेस्ट के मैच में एक ही पारी में कितने विकेट लिए थे, 10 विकेट लेंगे, उनका नाम है जिम लेकर। और भारत की तरफ से पूछेगा तो नाम याद रखना अनिल कुंबले, ठीक है, चलेगा। अब देखें उनके बाद जैसे बात करें, ये दो खिलाड़ियों की बात हो गई, कहां गए, ये हैं आपके जिम लेकर, बहुत ही शानदार व्यक्ति हैं, ठीक है, बहुत अच्छी क्रिकेट खेला करते थे टेस्ट में। और ये सचिन तेंदुलकर बाद में बात करेंगे। अब देखो तो हमने यहाँ से एक बात याद रखा, टेस्ट में सबसे कम गेंद में सबसे ज्यादा रन, और फिर याद रखा सबसे ज्यादा विकेट लेने का रिकॉर्ड या पूरी टीम को आउट करने का रिकॉर्ड यदि किसी खिलाड़ी ने बनाया है तो जिम लेकर और कुंबले साहब ने। यदि बात करें वनडे में पहला डबल सेंचुरी किसने लगाया, दोहरा शतक किस खिलाड़ी ने लगाया, तो ये तो पढ़ने की बात अपने लिए नहीं है, क्यों नहीं है कि हम तो भाई सचिन की कर्म भूमि में रह रहे हैं, ग्वालियर में, जहाँ पे सचिन ने ये बताया लोगों को कि 200 भी बनाए जा सकते हैं, जहाँ पे खेल करके यानी कि जहाँ की धरा ने सचिन को प्रेरित कर दिया कि सचिन यहाँ आया है तो कुछ ऐसा रिकॉर्ड बना दे कि दुनिया तेरे को सलाम करे और साथ में इस शहर का भी नाम हो जाएगा। एक बात याद रखना, ग्वालियर चंबल संभाग में जो भी व्यक्ति आएगा वो कुछ ना कुछ अलग करके जाएगा, ये इतिहास है। तो चाहे सचिन तेंदुलकर हो चाहे कोई भी हो, ये बात हम यहाँ से याद रखेंगे साहब। पहली बार हम देखेंगे कि ऐसा हुआ था किसी भी वनडे मैच में कि किसी खिलाड़ी का व्यक्तिगत स्कोर 200 रन का था, और अभी तक 200 नहीं बनाए थे, ये तो हम भी जानते हैं। तो पहली बार ग्वालियर में ऐसा हुआ। अब ग्वालियर में भाई कौन से स्टेडियम में ऐसा हुआ था, तो हम जानते हैं एक ही स्टेडियम है, कैप्टन रूप सिंह स्टेडियम जो ग्वालियर में है। अब अच्छी बात क्या है, अब अच्छी बात यह है कि कैप्टन रूप सिंह जो साहब हैं वो कौन सा खेल खेलते हैं? क्या बात है, मुझे लगा क्रिकेट खेलते हैं। अब याद यही तो रखना, क्रिकेट खेला जा रहा है उनके नाम वाले स्टेडियम में, लेकिन खुद तो हॉकी खेलते हैं। हाँ, शुरुआत में क्योंकि ग्वालियर में हॉकी का ट्रेंड ज्यादा था। ग्वालियर में आप देखेंगे, जब आप मध्य प्रदेश का स्पोर्ट्स पढ़ोगे तब देखोगे ग्वालियर में आपको एक महिला हॉकी स्टेडियम मिल जाएगा, एक रेलवे हॉकी स्टेडियम मिल जाएगा। शुरुआत में कैप्टन रूप, रूप सिंह हॉकी का ही था, लेकिन परिवर्तित करके हमने क्या कर दिया, उसको क्रिकेट में तब्दील कर दिया। ठीक है, हालाँकि क्रिकेट का एक नया बेहतर स्टेडियम बन रहा है ग्वालियर में, सुना होगा आप लोगों ने, ठीक है, लेकिन समय लगेगा उसमें फिलहाल तो। चलो अपन तब तक यहाँ पे बात कर लेते हैं। अब ये बड़ी समस्या, टेबल कहाँ गई, रखे रहते हैं। चलो देखो साहब, तो अब हमने पहले तो बात कर ली ब्रेडन मैकुलम के बारे में, जिम लेकर के बारे में, अनिल कुंबले के बारे में और सचिन तेंदुलकर के बारे में, ठीक है। अच्छा, ये तो हमको पता है, ये सब बातें पढ़नी पड़ेंगी क्या, कौन के खिलाफ बनाया, कहाँ बनाया, किस वर्ष बनाया। अच्छा, हमने इन्हीं के सम्मान में, सचिन तेंदुलकर जी के सम्मान में क्या किया, अपने ग्वालियर के जो इनका बैटिंग एंड था उस पूरे पीछे का एरिया का नाम ही दे दिया सचिन तेंदुलकर मार्ग, पता होगा ये तो सिटी सेंटर एरिया का, ठीक है। चलो अब इसके आगे ज्यादा बात नहीं करना चाहिए, फिर आगे आ जाओ। अब बात कर लेते हैं सीधे सीधे टी ट्वेंटी की बात करते हैं। यदि टी ट्वेंटी की बात की जाए तो हमसे पहला प्रश्न पूछेगा 2005 में ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के बीच में पहला टी ट्वेंटी खेला जाएगा, ठीक है। अब लेकिन पूछ लेगा कौन सी टीम विजेता रहेगी, तो ऑस्ट्रेलिया रहेगी, ठीक है। सिंपल सी बात है, क्या याद रखना है, पहली बार कब खेला गया था, 2005 में, और कौन कौन सी टीमें खेल रही हैं, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड। अब ध्यान क्या रखना है आपको, एक बात तो पता है, पहला वनडे हो, पहला टेस्ट हो दोनों ऑस्ट्रेलिया ही तो खेलेगी, लेकिन इंग्लैंड के साथ खेलती है। लेकिन इस बार हमने क्या किया, टी ट्वेंटी जो है ये न्यू सेगमेंट है। कैसा है? न्यू सेगमेंट है। तो ऑस्ट्रेलिया किसी न्यू सेगमेंट वाले के साथ ही खेलेगी, और किसके साथ खेलेगी? तो ऑस्ट्रेलिया खेलेगी न्यू सेगमेंट वाले के साथ खेलेगी, माने न्यूजीलैंड के साथ खेलेगी। अब इंग्लैंड के साथ नहीं खेलेंगे। तो हमने याद रखा क्योंकि टी ट्वेंटी नया खेल, नया फॉर्मेट था, तो ऑस्ट्रेलिया ने कहा कि हम साहब किसके साथ खेलेंगे? न्यूजीलैंड के साथ खेलेंगे। क्यों? न्यू से याद रखा, ये नया खेल था, नया फॉर्मेट था, तो हमने न्यू से याद रखा न्यूजीलैंड। अब ये कब खेला जा रहा है तो आपने समय देख लिया। अब इसमें लेकिन जीतेगा कौन? वो तो वही जीतेगी जो अभी तक जीतता चला आ रहा है। ये तो इसलिए खिलवाया तुमको, जब हम किसी टीम को ऐसे कह के बोलाएं आ जाओ तुम्हारे साथ खेलेंगे, तो समझो कि वो कुछ ना कुछ गड़बड़ चाह रहा है। तो हमने ऐसे याद रखा, ऑस्ट्रेलिया ने पहले ही कह दिया था हम न्यूजीलैंड के साथ खेलेंगे, और न्यूजीलैंड के साथ खेलेंगे माने बुला के खिलवा रहा है, हालाँकि टीम कमजोर नहीं है ये भी, ठीक है। हालाँकि अब ऑस्ट्रेलिया बुला के खिलवा रहा है, इसका मतलब कुछ ना कुछ गड़बड़ है, ठीक है। तो हम समझ गए क्या कहानी बनेगी। तो अब 2005 में हमने टी ट्वेंटी शुरू किया, जिसमें ऑस्ट्रेलिया और आपकी न्यूजीलैंड खेल रही है, जिसमें जीतने वाली टीम का नाम कभी पूछ लेगा तो हम आंसर कर देंगे ऑस्ट्रेलिया टीम। यदि बात कर लें कि पहला भारत कब शामिल होगा टी ट्वेंटी में, तो हमने याद रखा 2010 में, और दक्षिण अफ्रीका छह में, छह में 2006 में शामिल होगा। और 2006 में हम कहाँ खेलने जा रहे हैं, तो हम याद रख लेंगे दक्षिण अफ्रीका के साथ खेलेंगे। लेकिन रिकॉर्ड देखना, भारत की स्थिति देखना। अब भारत ने क्या किया, छह विकेट से यह मैच जीता था। अब कभी हो सकता है ये प्रश्न पूछ ले कि हमने पहली बार जब विश्व में पहली बार जब टी ट्वेंटी खेला तो पहली जीतने वाली टीम कौन सी थी? ऑस्ट्रेलिया। लेकिन कभी पूछ ले जब भारत पहली बार खेलने जाएगा तो भारत ने जीता या हारा? अरे साहब जीता नहीं, हम छह विकेट से जीत करके आते हैं, रनों से भी नहीं जीता, छह विकेट से जीत करके आते हैं। तो ये हमारा यहाँ पे बहुत शानदार स्थिति रही, ये बात हम याद रखेंगे। लेकिन छह विकेट से जिताने का क्रेडिट किसको दें, तो याद दें, याद रखेंगे ज्यादातर क्रेडिट कप्तान साहब को दिया जाता है। और इस समय जो अपने कप्तानी कर रहे हैं उनका नाम क्या है? वीरेंद्र सहवाग कप्तानी कर रहे हैं, ये बात याद रखेंगे। मतलब सीधी सीधी बात ये होगी, एक लाइन में यदि खत्म करें तो क्या कर सकते हैं, वर्ष 2006 में जो भारत टी ट्वेंटी खेलेगा और उसमें भारत ने, अच्छा कब खेल रहा है, छह में, कितने विकेट से जीतेगा? छह से। कप्तानी कौन कर रहे हैं? और छक्के लगाते हैं, ठीक है, और ज्यादा कुछ सोचना नहीं फिर। अब अगली बात समझो, तो हमने क्या देखा 2006 में हम टी ट्वेंटी खेलने गए, उसमें हमने क्या किया, कप्तानी कौन निभा रहे हैं, वीरेंद्र सहवाग, और छह विकेट से जीत जाते हैं, कितनी अच्छी बात है। अगली बात देखो, <clears throat> क्या जगह, जगह तो वैसे नहीं पूछेगा, ज्यादातर ये यही पूछता है, और हो सकता है पूछ ले। देखो पूछने के लिए तो ऐसा है कि वह कुछ भी पूछ सकता है, पूछने के लिए फिर कोई सीमा नहीं रह जाती।
पहला पहला तो अपन याद रख लो कि ऑस्ट्रेलिया में खेल, ये वाला तो ऑस्ट्रेलिया में खेला गया था शायद, ठीक है। पहला इंपॉर्टेंट रहता है, वैसे पूछ सकता है, कोई दोहराए वाली बात नहीं है, ठीक है। अब देखो यदि बात कर लें कि टी ट्वेंटी इंटरनेशनल खेल की बात करेंगे तो 2007 में क्रिस गेल ने किसके खिलाफ खेला? दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ खेलेंगे, इसमें एक रिकॉर्ड बनाएँगे। अभी तक ट्वेंटी ट्वेंटी माने 20 ओवर का खेल था, सामान्यतः कोई खिलाड़ी 30 बना रहा है, 70 बना रहा है, 50 बना रहा है, ऐसे रन बनाते थे। लेकिन क्रिस गेल साहब के बारे में हर कोई जानता है। टी ट्वेंटी खेल चल रहा है और गेल साहब खड़े हैं तो साहब बॉलिंग भी फैल सी लगती है कि साहब आउट हो जाए तब आदमी को थोड़ा सा कलेजे में शांति मिलेगी, अब ठीक है। क्यों? क्योंकि ये क्या है, माहिर हैं शतक लगाने में। कहाँ गया ये माहिर रहेंगे किसमें? शतक लगाने में। तो पहला हंड्रेड या पहला शतक टी ट्वेंटी में किसी के बल्ले से बनेगा तो उसका नाम है क्रिस गेल, उसका नाम है क्रिस गेल। अब देखो आप चाहो तो जितने भी हंड्रेड लगे हैं उनको हम एक साथ याद रख सकते हैं। सबसे पहली बात कर लें आपसे कि भारत में वनडे में, भारत में और वनडे में सबसे पहला हंड्रेड किसने लगाया था? कपिल देव ने। और टेस्ट की बात करेंगे तो लाला ने। फिर पूछेगा आपके, आ, आपके भारत में, आपके भारत ने या सबसे पहले वनडे में तेज शतक किसने लगाया था? विराट कोहली ने। और जब यही खेल टेस्ट की बात की जाएगी, टेस्ट में सबसे कम गेंद में, टेस्ट में सबसे कम गेंद में ज्यादा रन माने हंड्रेड बनाए थे ब्रेंडन मैकुलम, ठीक है। फिर पूछेगा कि बताएँ आपके क्रिस गेल ने या किस खिलाड़ी ने टी ट्वेंटी में सबसे पहला हंड्रेड बनाया, तो नाम हमको पता ही है क्रिस गेल के द्वारा बनाया जाएगा। ये कुछ फैक्ट्स रहेंगे जो सरलतम रूप से हम इनको याद कर सकते हैं। अब देखो कि साहब रोहित शर्मा का तो खैर जलवा ही अलग है, इसको तो खैर क्या कहने इस व्यक्ति के बारे में। तो देखें जरा रोहित शर्मा की बात कर लेते एक और नाम रख दिया है इनका हिटमैन, नाम इसलिए रखा गया है रोहित, इसलिए इनका नाम क्या रख दिया है? हिटमैन रख दिया है। अच्छा कई लोग तो ये कह रहे हैं जब ये इनका शानदार परफॉर्मेंस चल रहा था उस समय और विराट कोहली थोड़े से डाउन में थे, तब लोग वह कह रहे थे सोशल मीडिया की दुनिया में कि साहब शर्मा जी के लड़के में क्या बुराई थी, क्योंकि अनुष्का शर्मा है, ये ये भी रोहित शर्मा है, तब लोग वह कह रहे हैं कि इस शर्मा जी के लड़के में क्या बुराई थी। मुझे भी खैर कोई बुराई नहीं लग रही थी इसमें। खैर अगली बात देखो, लोगों को पता नहीं यानी क्या गलत लगा होगा। सबसे तेज टी ट्वेंटी में शतक बनाने का रिकॉर्ड दो खिलाड़ियों के नाम है, एक के नहीं दो के नाम है। और दो में कौन कौन है? एक तो आपके डेविड मिलर हैं और एक अपने रोहित शर्मा है। अच्छी बात क्या है, दोनों ने एक जैसा रिकॉर्ड बनाया, 35 में 100 बनाए। नाम क्या याद रखना है, एक तो देखो ऐसे अपना तो याद रहेगा ही रोहित शर्मा। अब होता क्या है भाई, जब आदमी का जलवा चलता है ना, या जब अच्छे दिन आते हैं ना, तो अब क्या होता है, लोग बाग मिलके चलते हैं। कैसे चलते हैं? मिलके चलते हैं। तो ये भी डेविड मिलर है, रोहित के साथ मिलके चलेगा, और मिलके चलेगा तो एक जैसे रन बनाएगा, एक जैसी गेंद पे बनाएगा। तो हमने क्या याद रखा, रोहित के साथ कोई मिलर नाम का व्यक्ति था, उसने क्या किया, उसने ये किया कि 35 गेंदों में कितने रन बनाए, 100 रन बनाए।
तो बस सीधी सीधी बात याद रखना है कि यदि टी ट्वेंटी में सबसे तेज हंड्रेड पूछेगा, सबसे तेज शतक पूछेगा, तो दो खिलाड़ी के नाम याद रखना है, रोहित शर्मा और आपके डेविड मिलर, ठीक है। यानी कि रोहित और मिलर याद रख लिए, ये इनका एक जैसा रिकॉर्ड है जिसमें आप किसी को भी याद रख सकते हो। ऑप्शन में ए और बी आ गए तो कोई दिक्कत नहीं है, सी लगा देना, और एक एक करके दे रहा है तो अपने हिसाब से आंसर कर देना, ठीक है। आईसीसी क्रिकेट का जो ऑस्कर अवार्ड कहते हैं किसको कहेंगे? आईसीसी अवार्ड, सॉरी आईसीसी जो अवार्ड है ये क्रिकेट का सर्वोच्च अवार्ड कहा जाता है। जैसे फिल्मी दुनिया का सबसे बड़ा अवार्ड होगा आपका कौन सा? ऑस्कर। सेम तुलना कर सकते हैं आप आईसीसी से। उसी खिलाड़ी को देंगे जिस खिलाड़ी ने अपने पिछले करियर में बेहतर प्रदर्शन किया होगा, बेहतर खेला होगा, उस खिलाड़ी को सम्मानित किया जाएगा। आगे हम इन पुरस्कारों की बात करेंगे, ठीक है। अगली बात देखो, लॉर्ड्स को इंग्लैंड के लॉर्ड्स मैदान को क्या कहते हैं क्रिकेट का? मक्का, मक्का कह देते हैं, ठीक है। अगली बात देखो, हॉकी का तो आप लोग जानते ही, बताने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। अमूल दूध की बात कर लें, ये क्या कर रही है? रिप्रेजेंट कर रही है किस टीम को? तो याद रखना अफगानिस्तान की क्रिकेट टीम को। सहारा देखा होगा आपने, अनअकैडमी देखा होगा आईपीएल में, ठीक है, बायजू देखा होगा। उसी प्रकार से स्पॉन्सरशिप करने का काम कर रही है अपनी भारत की कंपनी अमूल दूध कंपनी। जानते हैं कौन से राज्य से संबंधित है? गुजरात से। इतना शानदार काम करती है साहब जिसकी कोई सीमा नहीं। ज्यादातर काम जो करेगी वन टाइम इन्वेस्टमेंट वाला करती है। इनके द्वारा एक पाइपलाइन बिछाई गई गुजरात से महाराष्ट्र के बीच में। काय के लिए? वैसे क्या करते हैं हम लोग, जैसे मान लो कि आप, हम लोग ग्वालियर में रहते हैं, अब ग्वालियर में दूध की डिमांड ज़्यादा है तो उतने यहाँ पे सप्लाई नहीं, तो अपन क्या करेंगे, बाहर से मंगवाएंगे। बाहर से मंगवाएंगे तो ट्रांसपोर्टेशन से तो आएगा, अब उसमें उतना खर्चा करेंगे। इसने दिमाग लगाया, क्या लगाया साहब, पाइपलाइन बिछवा दो, वन टाइम इन्वेस्टमेंट करो ना, वहां से छोड़ो यहाँ आ जाएगा अपने आप, कहानी खत्म। बस ये, ये देखना बीच में कोई नहीं वो वैसे दूध पी रहा हो। <laughs> तो लेकिन ये सब ध्यान रखा जाता है। ये यही मेरे हिसाब से देश में जो भी काम होने चाहिए ना, इस टाइप के होने चाहिए, वन टाइम इन्वेस्टमेंट वाले। थोड़ा सा मैनेजमेंट रहेगा, रख रखाव रखा कर लेंगे, रोज की तो हेडेक खत्म साहब, कहीं टायर पंचर हो रहा है, कहीं कुछ हो रहा है, ठीक है, लगाओ वहां से छोड़ो सीधा यहाँ के बाल्टा टैंकर कुछ भी रख दो, भरते रहेगा, सप्लाई करते रहो, ठीक है। नमस्कार, धन्यवाद।